हेलो डियर स्टूडेंट्स हावा यू आल शेमी क्लास दे गणित विशे नार सबंदित सेशन विचे तौड़ा सार यांदा स्वागत है जिमें के तुसी सारे जानदे हो असी चैप्टर नंबर वन जिसना नाम है अपनिया संख्यामा नू चानना मेंस नोइंग आर नंबर इ विचते तहत असी एस्टीमेशन टॉपिक मींस निक्टी करन टॉपिक जो है वो स्टार्ट कीता होया उस ते उसनों उस टॉपिक नों असी कंटीनू कर दे हुए कुछ एक्जाम्पल्स होर करांगे आओ असाइनमेंट नंबर 63 कर दे आज इस असाइनमेंट नों करन तो पह है कि जिमें जिमें पारत दे पाकिस्तान दे विचकार क्रिकेट मैच चाल रहा तो उस मैच नों देखन वाले स्पेक्टेटर्स दी गेंटी ता सिरफ असी अंदाज्जा लगा सकते हैं सो बच्चे एस्टीमेशन दा मतला भी किया एक तरह दा अंदाज्जा हुंदा एसे सिक्स्टी टू असाइनमेंट दे विच एक एजांपल तो उन्वाई सी एसाइनमेंट दा फर्स्ट कोश्चन दाडी स्क्रीन दे उपर फ्लैश भी हो रहा कि पहला कोश्चन की है कि कारवेच बहुत बड़ा समागम होवे ता असी और वाडे मेहमाना दी गेंटी दा सिरफ की कार सकते हैं बच्चे अंदाज्या लगा सकते हैं असी किसे सांख्या दा दहाई तक सैंकडे तक ते हजार तक निक्टि करन कीता सी रूल्स की सिगे फॉर एस्टिमेशन उदेरी रूल्स की सी कि जेड़े भी आंकडा मनलो असी दहाई तक एस्टिमेशन करनी है ता असी इकाई आंक देखना है जे असी सैंकडे तक means 100 प्लेस तक एस्टिमेशन करनी है ता असी दहाई आंक देखना है और अगर असी हजार तक means 1000 तक एस्टिमेशन करनी है ता असी केड़ा आंक देखना है सैंकडे वाला means 100 प्लेस वाला आंक देखना है यह बच्चे मेल ची जासी वंस इत्थे असी लिख्लों तुसी तैंस तैंस मतलब टी और हंडर्स मतलब अच्च्च् चल्क मेले तक एस्टिमेशन ली मतलब अप्राक्सियमेशन सेल्य रूल के निक्टी न्यकलान के में करती सास्टिमेशन है दहाई तक करना है ताौ फेनकड़ आंकн के माला करना है ता नक्टी करना है means 100 place वाला जो digit है वो सी देखना है सो प्यारे वद्यार्थियो इस rule भी एक वार फिर note करो सारे बच्चे note करो the high तक estimation ले 1 आंक सैंक्डे तक estimation ले the high आंक 1000 तक means 1000 तक का estimation ले सैंक्डे वाला आंक सब तो easy method है है और अगर तुसी ए a point note कर ले तो आड़नों बहुत easy हो जाना होन अगला second दे विच step जो rule है estimation दे विच उस तो बार इसी check करना है कि जो एकाई आंक मुनला केड़े-कड़े आंक देखने देखो एकाई आंक दहाई आंक यांक देखने और इत्थे check की करना है कि आंक जो है वह पांच तो बड़ा है जहां पांच तो छोटा जे ता पांच तो मतलब एक दो तेन चार कि यह है तो असी जित्थे दा कभी ओधी estimation करनी है उस आंक छेंज नहीं करना मिंस जे दहाई दा करनी है ततब दहाई दा आंक चेंज नहीं होना जहे सांक्डी तक करनी है small तक momento नहीं होना जह हजार तक करनी है तक 1000 लैंग यह नहीं हो वेगा प्या। वडियारथिओ एक्वापल लो मानलो चौदा चामफी तक दहाई तक estimation करनी है तो असी किड़ा अंक देखांगे 10 तक करना तो फटेग। एकाई एंक की है चार जो के पांजतों की है छोटा तो पांच यसी इत्थे लिख रहने यसे समझा अंड़ी का उन्हों एक ब्रीजिंग बनाई हो लिए तो इदे उपर चार चार दे उपर तुसी का राख देया कार किदर जारी बैक साइड पिछे में जारी किदर जीरो वल इता मतलब इस चार नों असींग एदे वेच बदल देना है इस वेच बदलांगे सिफर वेच पर इस आंक नों कोई एदे वेच चेंज नहीं करनी है सो एदे एस्टिमेशन होगी दास इतने ही जे तेरा हुंदा ताम ही होदा अंसर किया आणा सी दास जे बारा अंक हुंदा जे बारा डिचिट जे बारा संख्या हुंदी ताम ही होदा अधी एस्टिमेशन किया आणी सी दास ठीक है प्यारे वद्यार्थियो तो इसनों त्य अंदर समझो उस्तों बाद जिकर इही सांख्या होन विसांख्या हुन दी शोडा शोडा है होने छे इस साइडी पांज तो वड्डा होग्या जोडों सोडा इत्या सवार अगला आंक की आएगा साथ फिर आठ फिर नौ फिर दास दे विच दो आंक आ गए मतला एक जो है वाद गया तो एक वाद रहा उन्हों सी अगले आंक दे विच जोड़ देना कि सो ओन देखो छे तो कि छे जो है वो पांच तो वड़्डा है पांच तो वड़्डा है ता इस दा दहाई तक निक्टी करण किया ना इन्हों सिफर कर देना जोगा छे ते जेकर का रख देना तो कि साइड नू जा रही है टैन वाल ते इस दहाई आंक वेच उनकी होना एक एड तो एदा आंसर किया जेना बी एदा आंसर किया लेगा दी तो शोड़ा दा निक्टी करण किया बी या गालनों समझो छे इत्ते सी और शे किदर जा रहे है दास वाल दास वेच दो आंक आ गया है मतला इक आई भी और दहाई भी तो दहाई जिड़ा या ओ एक बद जना है दहाई आंक एक इंक्रीस कर जुगा तो शोड़ा तो आपिक होन समझ आ गया होएगा तो होना असाइनमेंट वाल बात दे यां असाइनमेंट दे वेच बच्चे सब तो पहला कुछ जनराइजेशन सा होनों देखो होन तो आसाइनमेंट वेचे पहला गोश्चन है कि 54 दा मतलग चरिंजा दा दा हाई ताक निटिकरन करो तो एस्टीमेट दी नम्पर तू निरेस्ट तैन्स दा हाई दा मतलग तन्स और निक्टिकरन मीणस एस्टीमेशन ताक शी एदी दा निक्टीकरन करना हुन नंबर किया चरेंजा तो चरेंजा देवेच दहाई तक करना है तो उस्तो पहला अंक देखना है जो कि यह इकाई अंक मेंस वांस प्लेस टैंस तक मैं देखनी करी है वांस प्लेस तो वांस प्लेस किया है फोर अगर फोर है तो चार कितर है पांजतों काट तो एक इतर जा रहे है जीरो वाल यह ता मतलग यह पांजतों काट गई एदा मतलग एदी राउंड ओफ किया रहनी चार ती जगा जीरो और पांच जैजटी तो एदा अंसर आ गया 50 ठीक है प्यारे विद्यार्थी हो नोट करो इनो उस्तों बाद नेक्स्ट एक्जामपल लेने यह आई थिंग तुसी नोट कर लेया होगेगा 54 दा निक्टी करन किया गया 50 ओल्ली बिकॉस 54 दे विच चार जो के पांजतों कीसी काट इस करके जदो कार्णों सी चारते रख्या तो पिछ्छे में जा रही जीरो वाल जीरो दे विच एक ही डिजर्ट आ रहा तो एदा मतलब दहाई अंकनों चेंज नहीं करना सिरफ अकाई अंकनों सिफर विच चेंज कर देना है त्यारी वधियार्थिव नेक्स्ट कोश्चन है अट्सु बबज्जा दा सैंक्डे ताक निट्टी करन सैंक्ड़ा मतलब हंडर्ड प्लेस तक है ठीक है हंडर्ड प्लेस तक तुसी अधी उधा निट्टी करन करना है हंडर्ड तक करना है इत्थे बच्चे असी इद्दा कर दें एक टेबल बना रहने इत्थे लिख लो एकाई अंग इत्थे लो दहाई अंग सैंक्ड़ा ते ये बन गया हजार निज बंस प्लेस तैंस प्लेस हंडर्ड प्लेस और एक थाउजंड प्लेस हाजी थाक हंडर्ड तक असी ऐस्टीमेशन करनी है एदा मतलव आसी कीडा अंग देखांगे दहाई वाला वो तो एक पहला तो एदे वेच आठ सो बवंजा संख्या दे वेच दहाई आंक केडा एकाई आंग हो गया ए दहाई आंग हो गया और ए सेंकड़ा means 100th place होगी तो इने वेचे देखो 10th place ते किया रहा 5 पांच पांच जिते बच्छे जो कार है वो बैकवर्ड ता जानी नहीं वो अग्यन जानी फटर ठीक है ये किया इत्थे stable होगी तो इदा मतलब किया अग्यन जानी इत्मीन से इने वेच की होना इत्थे जो वांस प्लेस है वो भी जीरो हो जानी 10th place भी जीरो हो जानी पार जो 100th place है वो ने वेच एक की हो जाना एड मतलो ये बन गया 900 है सो 852 दी 100 तक estimation जो है वो किया जानी है 900 रांड आफ करके ठीक है कि आगे में द्यारती हो नेक्स्ट कोश्चन है हड हजार तक estimation करनी के दी संख्या है साटे कोड संख्या है विचे साटे कोड 7506 दा हजार तक निट्टी करन हंची हजार मतलब 1000 तक 1000 तक करना तो पहला केड़ा अंकांदा सैंकड़ा मतलब इस वे चसी सैंकड़े वड़ा अंक देखांगे तो सैंकड़े वड़ा अंकी थे वन केड़ा है एक इकाई अंक हो गया हंडर्स प्ले से होगी जो के है पांच तो पांच ते कार स्टेबल आ तो एदा मतलब इरे वेच की होना यह किदर जानी है फर्दर अग्ये नूं ठीक है मैं बार बार ता नूं इस करके दास रहा कि कुछ बचे हुने हुने चोइन किते हुने यह तो इस करके ओना नूं एक चीज शामझ आ जा जांगी तो इस करके इते किया जीरो, जीरो, फाइव तेक दिया जाना, जीरो और सेवन दे विच होन किया, देखो उथे दो डिजट बढ़के 10 विच है, तो बाकि ये सिंगल डिजट आ, तो उथे दो डिजट आए था मतलो, इदे विच एक एड हो गया, तो ये बन गया 8000, मैंनू पदा तुसी ये आंसर हुन तक दे भी चुक्के होगे, कई बच्चा ने था ये आंसर आपने आप भी कर ले होगेगा, क्योंकि उन्हाने प्रिविएस वीडियो भी देखिया ने, तो जेना ने नहीं देखिया हो, बच्चे हुन समझ लें, तो प्यारी बच्यारतियों, होन तुसी इलना समझ गए होगे, जे असी दहाई तक दा एस्टिमेशन करनी है, ता असी एकाई आंक देखांगे, जे असी सेंकडे तक दी एस्टिमेशन करनी है, ता फिर असी दहाई आंक देखांगे, जे असी 1000 तक दी एस्टिमेशन करनी है तब फिर असी किड़ा अंक देखागे किड़ा अंक देखागे सेंक्डे वाला खीक है तो प्यारे विद्यार्थियो ए भी पॉइंट नोड कर लो दहाई तक करनी है ता इकाई अंक देखना है सेंक्डे तक एस्टिमेशन करनी है ताद दहाई आंक देखांगे जह हजार तक estimation means निक्टी करन करना है ताद सी सैंकड़े वाला आंक देखांगे ठीक है जी तो प्यारे विद्यारतियों तो प्यारे विद्यारतियों कोश्चन है 750 प्लस 868 तो मतलब 700 प्या अती 888 दे जोड़ अंदाज्या लगाओ तो प्यारे विद्यारतियों देखो इन्हों करना जिता बच्चन बहुत प्ले खाप है जैंदा कि कि ते तागा estimation करांगे देखो एदे विच आ रहे है 700 और एदे विच की आ रहे है 800 एदा मतलब असी सैंकड़े पॉजीशन तक मेंस हंडर्थ पॉजीशन तक एस्कीमेशन करांगे तो सथ सो पजादा सैंकड़े तक निक्टी करन पॉजीशन तक किते तक करना है सैंकड़े पॉजीशन तक सैंकड़े पॉजीशन तक केड़ा रहे देखांगे दहाई आंक किया है पांच पांच ते कार किदर गई इस साइड एदा मतलाव इत्थे अकाई आंक सिफर दहाई आंक भी सिफर ते सैंकड़े आंकड़े वेच की होना क्योंके दो आंक बंगे दास वेच इस करके इत्थे भी एक जोड़ जाना तो ये बंगे अट तो नूट करो प्यारे वेदे आर आर्त्यों सासो प्यादा सैंकड़े तक निग्टी करन मींस एस्टिमेशन अप्टु HP. अंडर्ड वो किन्नी आगी की आंसर आगिया 800 ते 888 दा प्यारे में आर्थियो सेंकडे तक निक्टी करन 888 दा सेंकडे तक निक्टी करन 100 तक की करना यह रसी ही आंक दिखांगे उन ए 6 छे थे कार अगे जारी किथे तक 10 तक इत्थे भी की होना 1 आए आँक 0 दहाई आँक 2 छिफर ते सेंकडे आँक देविच 1 की हो जाना एड तो यह बन गया 900 तो यह दोना देविच जोड़ा निशान है तो यह दोना नुवसी की करना होने जोड़ देना तो जोड़ा के 0 जमा 0 0 इत्थे भी 0 और 9 प्लास 8 के नाम दा 17 तो यह बन गया 1700 मतलब के ए साथड़ा अंदाजन जोड़ है Ephes 백 अंद्ड़ आधिशन है मितलब एस्टीमेट अडिशन हे ठीक है किया जमा एस्टीमेट अडिशन coc इननेा एस्टीमेट देद आणसर ऑना आना तो आफिक है उनक नेड़े आत्दे दा consistently को आउगा खीक है 904 जमा 3880 3880 3880 so इत्थे देखो 13000 13000 बड़ यह रहा रहा न? ठीक है? और एदे वेच 4000 एदा मतलब एदी estimation करनी है सी 1000 तक मतलब 1000 तक सो तेरा हजार नौसो चार दा हजार तक हजार तक निट्टी करन हाँ जी हजार सो इत्थी यसी बॉक्स बनाया हुआ याद करो हजार दा करना है तो केड़ा अंग देखांगी हंडर्ड प्लेस हंडर्ड प्लेस से किया अकाई दहाई सेंकड़ा तो हंडर्ड प्लेस से किया नाइन कित्थे या एस साइड किदर जाओगा वांग जीरो तो एदा मतलव इत्थे की अकाई आंक सिफर दहाई आंक सिफर सेंकडा अंक सिफर ते हजार बजीशन ते जो आंक है उस वीच जोड़ जाना तो यह बन गया 14000 अगले नूँ असी कुछ नहीं करना इसे तरह 3880 तक निक्टी करना 3880 तो इस वीच भी असी किडा अंक देखांगे हजार तक निक्टी करना तो सेंकड़े वाला अकाई धहाई सेंकड़ा तो इसेंकड़े वाला पुजीशन आगी 100 प्लेस तो इस अठ है अठ वीच भी कार थले नूँ जारी दास वाल तो इस तो इस वीच एक एड़ होना है हजार वाली पुजीशन ते अकाई धहाई सेंकड़ा हजार हजार ते किया चार तो चार वीच एक जोड़ देता तो बन गया चार हजार उन दोना दा जोड़ का लो उन ए देखो जोड़न दा दरीका भी गिया इत्थे पुजीशन दे कोई आंक नहीं थे क्रॉस लगा दो ताके तानू गलती ना लगे तो जीरो जमा जीरो जीरो इत्थे भी जीरो जीरो चार जमा चार आठ तो यह बन गया अठारह हजार तो एदी एस्टीमेशन जो अडिशन है एस्टीमेटेड अडिशन ओकी होएगी एस्टी एस्टी आई एम ए टी एडी एस्टीमेटेड अडिशन यह दे एक खुल आगी अठारह हजार दे एक्वल तो एस्टीमेटेड आंसर है विच्छो नोट करो इन्हों अपनी कॉपी से बद्यार्थिए यौनोट कर लिया लास्ट भिचेश इस मुच्छ नहीं होने मुटिकलिकेशन जन्हें करना है और फाइड कोकेशन करना कॉच्छ नमबर फाईड स्वा अंदाज्चा लगाना तो फिफ्ट कोश्चन है तो थर्ड पार्ट जितना तोड़ी असाइन्मेंट ची लिखे आ उससे तरह मैं लिख देता तो इस विच देखो छे सो छे सो एक सो दोना विच सो सो हा रहे हैं तो यहां मतलो इन वह सी सो ताक एस्टीमेशन करागी तो छे सो हो 115 दी है कि से ईंकडे त्क निक्ति करन पांट शे सो थभ на सेंकडे तक की करन बहुत कि वेके 100 को लएंग ड़िख्याह का ना कर्ना है सो एक करना है है यह आंक कीडा दिखांगी दहाईए लएक सथ साथ ते कार गेज आरी दो अंकावल बदरी एदा मलो इत्थे सिफर इत्थे भी सिफर और एदे वेच छे वेच एक जोड़ जाना है तो किया हुगा 700 1089 सेंकडे तक निक्टी करें एक सो क्वंजा दा सेंकडे तक निक्टी करें एदे वेच भी केड़ा अंक देखांगे दहाई अंक जो की है पांच पांच ते कार स्टेबल जाने किदर पिछे नो नहीं अग्येन अग्येनो गास वाल तो एदा मतला अकाई अंक जीरो दहाई अंक जीरो तो सेंकड़ यांक दे वेचे एक जोड जाना उनसी की करने थे मल्टिप्लिकेशन दा अंदाचा लगाना तो मल्टिप्लाई किता दो जीरो आए दे वेचे दो एदे वेचे तो टोटल गिनिया हो गिया चार सोखा दरीका वेचे मल्टिप्लाई दा ते सत्तू दूनी 14 कर दे ना वेचे सिफ्रा दे लिख दिरिया सिफ्रा दी कोई सिफ्रा नो जो जीरो ने उनना वसी आजटी लिख साग देया मतलब एक दो तेन चार चार जीरो से थे आणिये आणिया साथ गुणा दो किन्ने हो दे 14 तो एदा अंदाच्जन गुणा जो है गुणा फाल किया आगया 14 देनाच चार सिफ्रा मतलब एक लाख चाड़ी हजार सो प्यारे विद्यार्थियो इस कोश्चन भी नोट करो सो आइधिंग तुसी नोट कर लिया वेगा सारे ने जे नोट करने जो कोई दिक्कात आंदिया थे विडियो नोट करके फिर भी तुसी नोट कर सक दिया क्योंकि मैंनो अरड़ी समझा चुका देता नोटा भी है विकाउस ही असाइनमेंट नंबर 60 दे मेच भी है कोश्चन जो है वो कीता सी सो नेक्स्ट फोर्थ नंबर कोश्चन जो है वो किया कि फोर्थ नंबर कोश्चन है नाइन फोर सिक्स थ्री माइनस माइनस फाइव नाइन टू मतलब 9400 शक्ति माइनस फाइनस बान्यमें खूण इत्थे विचे त्या अनाड सोचना की करांगे कि इत्थे ता कसी निक्टिकरन करना है यह बड़ी इंपॉर्टेंट गल्ण देखो इत्थे आ रहा 9000 इत्थे कि आ रहा 9400 शक्ति और यह विच कि आ रहा 500 इत्थे 1000 इत्थे 100 पहले जो केसी सी ओदे विचे 100 थी ता 100 यह आ रहा रहा सी दूझे पासे भी 1000 थी था 1000 यह रहा पर इस केसी विच की आया इत्थे 9400 शक्ति है इत्थे 500 बान्द में यह तो 100 बड़ा जो छोटी वैल्यू होगा उत्थे तक असी निक्टी करन करना है 100 तक तो फिरू भी 100 तक करांगे 9400 शक्ति दा सेंकडे तक निक्टी करन हां जी सेंकडे तक करओंगे ज्यारथियों सेंकडे तक करओंगे तो सेंकडा है इत्थे और कीडा आंक देखांगे 10 आक गिलना है इत्थे तेन तेन तेकार पिछे है जाओगी भी पिछे नूँ अगर पिछे नूँ जाओगी तो फेर असी उत्थे एकई जीवागानी है तो अगला है 501 में दा सेंकडे दाक निक्टी करन पांक सो बानमेदा सेंकडे तक निक्टी करन इत्थे भी यसी कड़ा अंक देखांगे दहाई दहाई किया नौ नौ ते किदर जारीकार दास वल मरला दो आंका दी सांख्या वल नौ तो पहला वड़े आंक जा नौ ओभी सिफर पर उत तो अग्ये वड़े आंक जो नेक्स्ट आंक है एकड़ा पजीशन दे मींज हंडर प्लेस दे है उदे वेज एक जोड़ देना तो इत्थे बढ़ गया छे दे ओने ना दोना लिए की करनी है माइनस दोना ले कटाव करो देखो प्यारे वड्यार्थीयो किना अँंसर आ अंन्दर कटाव करणों तो बार का जी 0 109 बच्च अध्य गियाँ चार आंका थे तेन आंका तो चौप्थे आंक दे वेच एक प्रॉस लगाद त reign इत्तों सी करांगे एक क्योंकि चार जो है ओछे तो छोटा है इसका करके बन करांगे नाइन तो तो नाइन दी जगा ज़ना एट और इत्थ है एने चौदा चौदा चौँँ शेह कटेक इन्हें हुए आठ और इत्थ भी किया गया तो एदा अंदाजन कटा हो जो है अंदाजन कटा हो जो है ओके दे नेड़े तेड़े आओगी अठासी सो दे नेड़े तेड़े इस दा अंसर आएगा सो प्यारे वधियार्थियो एस ये असाइन्मेंट नमबर 63 आस कर दे हैं तो अनुए असाइन्मेंट समझ आई होवेगी ते टॉपिक्स जो ने करवाए ने करवाए गयाने खवर कीते गयाने वह भी तो उन समझ आए होंगे सो इन्मों कॉपियांते नोट करना है और सारे ने नों दुबारा फिर एक वर रिवाइस करना है वीडियो नों भार बार देखो तांकि तो उन्मों समझ आवे बुक्त उठाओ ते उप्रे मिचों प्रेश्चन जो है हो साम जो नहीं उन्मों स्वार्ट करें तो तिल देन स थे ख्राओ इक देखें ते ते एक व arrest देखें एक तो इसक्वाइस करना है और सुए है हुआ है और सब्सक्राइब है यह तो आपकुए है।